सो, नमस्कार दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं और मेरे साथ हैं भारतीय शतरंज टीम के कोच uh, मेरे दोस्त श्रीनाथ, जो बड़ी मुश्किल से देखो उनको इतना टफ शेड्यूल के बीच में फाइनली जो है उन्होंने टाइम निकाला। Thank you श्रीनाथ, सबसे पहले तो Hindi ChessBase India join करने के लिए।
Thank you, thank you, thank you so much, Niklesh bhai.
और आ, मैं जानता हूँ कि आप हिंदी में बहुत कंफर्टेबल नहीं हो, तो आप अपने हिसाब से बात करना, जो भी आपको भाषा लगे, बाद में मैं सबटाइटल नीचे डाल दूंगा तो लोग समझ पाएंगे आप क्या बात कर रहे हो। और अगर हिंदी यूज़ कर सकते हो कहीं पे तो ज़रूर करना।
Sure,
<laughs> ओके, तो श्रीनाथ मुझे पता है आपका शेड्यूल बहुत बिजी है, फटाफट ही मतलब सीधे ही मैं सवालों पे ही आ रहा हूँ।
sure, sure.
तो सबसे पहले ओलंपियाड में गोल्ड मेडल जीतने की बहुत बहुत बधाई, और भारत के लिए पहला गोल्ड है, हिस्ट्री में दर्ज हो गया ये।
Thank you.
आप टीम के कोच थे, तो ये एक्चुअली ये एहसास कैसा है, ये फीलिंग कैसी है, और and how satisfy you are?
Uh, it is a very proud feeling.
Uh, very, very proud feeling uh, because we might win Olympiad a hundred times, but it won't be like the first time.
यह बहुत गर्व की बात है, बहुत ही गर्व की बात है, क्योंकि हम शायद सौ bar olympiad जीत सकते हैं, लेकिन यह पहली बार जैसा नहीं होगा।
So it is the first ever time in the entire history, more than 90 years ka history, that is uh, it's such a it's an event strongly rooted in tradition.
यह इतिहास में पहली बार है, नब्बे साल से भी ज़्यादा के इतिहास में। olympiad एक ऐसा आयोजन है जो परंपरा में गहराइयों से जुड़ा हुआ है।
These things I can't say in uh, Hindi so well.
देखिए, ये बातें मैं हिंदी में अच्छी तरह से नहीं कह सकता हूँ, मैं बातचीत में कुछ शब्दों के साथ uh, आ, काम कर सकता हूँ, लेकिन इस तरह से अपनी भावनाएं व्यक्त नहीं कर सकता।
Uh, I can manage with a few words here and there in conversation, but I cannot express like this. But yeah, it's, it's an event so strongly rooted in history.
लेकिन हाँ, यह एक ऐस, ऐसा आयोजन है जो इतिहास में गहराई से जुड़ा हुआ है और हमने पहली बार गोल्ड जीता है।
We won gold for the first time. It's a very proud thing. We managed to do it in men and women so I think the eyes are sweeter.
यह बहुत गर्व की बात है। हम इसे पुरुषों और महिलाओं दोनों में करने में सफल रहे हैं, जो इसे दोगुना खास बनाता है।
And uh, also the margin by which we won, four point margin, 20 out of 22 All these things are historic that has never been achieved like this in uh, this 11 round format.
और जिस अंतर से हम जीते हैं, चार पॉइंट का अंतर, बाईस में से इक्कीस अंक, ये सभी चीज़ें ऐतिहासिक हैं। इस ग्यारह राउंड के Format में ऐसा कभी नहीं हासिल हुआ।
Uh, to see such similar domination, we have to go all the way back to the Soviet Union era.
ऐसी समान स्थिति देखने के लिए हमें Soviet संघ के दौर में जाना पड़ेगा, और उस समय Soviet संघ में दस देश थे और इन दस देशों ने भी इस बार हमारे खिलाफ प्रतिस्पर्धा की।
And back then, Soviet Union itself had these 10 countries within the Soviet Union. And these 10 countries also competed against us this time. So the level of competition is completely different.
तो इतिहास प्रतियोगिता का स्तर पूरी तरह से अलग था और वर्तमान में चीन की टीम, America की टीम पहले की तुलना में ज़्यादा मजबूत है, चाहे वह दो हज़ार से हो या दो हज़ार बारह से पहले।
And the current China team, the current USA team are also so much stronger than
तो यह सभी पहलुओं में मुझे लगता है कि ऐतिहासिक उपलब्धि है और कुछ ऐसा है जिसे हम आने वाले वर्षों में याद करेंगे और इसका आनंद लेंगे।
2012. So in all, in all respects, I think this is a historic achievement. It's something that we will uh, back and see come.
मेरा दूसरा सवाल है इसी से रिलेटेड आपके, तो ये जब अचीवमेंट आया, ये उपलब्धि आई, कोई ऐसा मोमेंट था जब श्रीनाथ थोड़ा इमोशनल हो गए थे, तो वो कब था वो इस पूरे जब आप जीते सब इन दौ, इस दौरान कभी भी?
Uh, actually, uh, many moments.
Many moments. Uh, I was a little bit tense against uh, China.
बहुत सारे पल, बहुत सारे पल।
There was this one moment, just one moment when uh, uh, Harikrishna was actually defending his endgame.
चीन के खिलाफ मैं थोड़ा तनाव में था, एक खास पल था, सिर्फ एक पल जब Harikrishna वास्तव में अपना end game बचा रहे थे।
Previously, he was better in that uh, game, and but later he was
इससे पहले वह उस गेम में बेहतर स्थिति में थे, लेकिन बाद में उन्हें बचाव करना पड़ा।
he was the one on the defense. And, uh, Harikrishna calculated everything and he knew that it was a draw.
Harikrishna ने सब कुछ सही से कैलकुलेट किया था और उन्हें पता था कि यह ड्रॉ है, लेकिन मेरी गणना Harikrishna जैसी अच्छी नहीं है, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि अगर कोई जीत सकता था तो वो सिर्फ एक ही खिलाड़ी।
But my calculation is not as good as Harikrishna's. So, uh, I could say that only one person could win, if any, and I was a little tense because Samay, uh, two games had ended in a draw, and, uh, Gukesh where he was looking quite equal.
और मैं थोड़ा तनाव में था क्योंकि दो गेम ड्रॉ हो चुके थे और गुकेश की स्थिति बराबर लग रही थी, तो मैंने हरि को विदित की जगह उतारने का फैसला लिया था।
And I had taken this decision to field Hari instead of Vidit, particularly in that match. And already people were not happy. I could sense that, that, uh, I dropped their favorite Vidit.
खासकर उस मैच में पहले से ही लोग खुश नहीं थे, मैं ये महसूस कर सकता था क्योंकि मैंने उनके पसंदीदा विदित को छोड़ दिया था।
But, uh, yeah, so that was, that was slightly tense moment for a while. That was one, uh, such emotion.
लेकिन हाँ, यह एक तनावपूर्ण क्षण था, यह एक ऐसा भावनात्मक पल था।
Then, um, second was, uh, I think, uh, before the match against USA, I think that was a high pressure match because against all the other teams, we felt like we were a superior team.
फिर दूसरा था, मुझे लगता है यूएसए के खिलाफ मैच के पहले मुझे लगता है वह एक high pressure match था, क्योंकि बाकी टीमों के खिलाफ हमें लगता था कि हम बेहतर टीम हैं, हम आत्मविश्वास से भरे हुए थे।
We were, um, you know, quite confident, especially as the captain. I, I could, I could be confident against a lot of teams that I can just go sit back and the team will win.
खासकर मैं एक कप्तान के रूप में मैं आत्मविश्वास से कह सकता था कि मैं पीछे बैठ सकता हूं और टीम जीत जाएगी।
But against USA, all these four players were world-class players. They are, uh, they play at the very top and they are capable of beating the best of players on their day.
लेकिन यूएसए के खिलाफ उनके सभी चार खिलाड़ी विश्व स्तरीय खिलाड़ी हैं, वे शीर्ष स्तर पर खेलते हैं और वे अपने खेल के दिन किसी भी बेहतरीन खिलाड़ी को हरा सकते हैं।
So also we knew at some level ki, uh, if we win that match, we are going to win the tournament with one round to spare.
तो हम जानते थे कि अगर हमने यह Match जीत लिया तो यह हम tournament जीतने वाले हैं, एक एक राउंड पहले ही, और यह भी उस पर दबाव डाल रहा था, खासकर Praggnanandhaa और विदित के दो black board पर।
So it will be over today. So that also added to the pressure. Only, only in, uh, those games, particularly, uh, the two blackboards of Pragg and Vidit, we felt that the opposition was capable of, uh, creating some pressure on those boards.
हमें लगा कि विपक्ष कुछ दबाव बना सकता है तो सिर्फ उस मैच में हमें लगा कि हम ऐसे प्रतिद्वंदी से खेल रहे हैं जो हमारे बराबर थे।
So only, only in that match we felt, uh, we were, you know, playing our opponent who were, you know, uh, on equal terms with us.
बेशक चीन के साथ भी ऐसा ही था, चीन भी बहुत सॉलिड टीम है, मुझे लगता है उन्हें हराना बहुत मुश्किल है, लेकिन दूसरी तरफ वो बहुत मजबूत हैं।
Of course, uh, that's the same with China also. China is also very, but China is a, I think it's a more solid team.
वे आप पर बड़े ज़ोर से हमला नहीं करते, लेकिन यूएसए दूसरी ओर आप पर पूरी ताकत से आते हैं।
I feel, uh, uh, winning against them is very difficult. But on the other side, uh, they are also very solid, you know. So they also don't, uh, come at you with great force. But USA, on the other hand, uh, they come at you with, uh, a lot of force.
मेरा एक्चुअली सवाल ये था कि when you feel emotional, means जब जीत गए या जीतने वाले थे, तो कब था वो मोमेंट जब जब emotional हो गए थे USA?
That was after the match against USA. So pressure, uh, pressure is also emotion, na?
हाँ हाँ,
Uh, being scared is also emotional.
no yes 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 no मैं वो वो जीत वाला जब आपको लगा कि जीत गए।
But, uh, happiness, uh, that came after the win against USA. Tab, uh, it became clear that we were pretty much going to win the tournament.
हाँ। आ, यह USA के खिलाफ जीत के बाद हुआ।
But, uh, we had to work hard to contain that emotion.
यह साफ हो गया था कि हम लगभग टूर्ना tournament जीतने वाले थे, लेकिन हमें उस भावना को 15-20 minute तक काबू में रखना पड़ा।
For 15-20 minutes, we all felt excited, jubilant. Uh, we were feeling really good. But, uh, then next round was that we wanted to finish off in a powerful note.
हम सभी बहुत उत्साहित थे, बहुत खुश थे, हम बहुत अच्छा महसूस कर रहे थे, लेकिन अगला लक्ष्य यह था कि हम इसे एक दमदार अंदाज में समाप्त करें।
And also each player's individual gold medal, board medal was at stake. Uh, Gukesh, Arjun, Vidit, all of them had individual gold medal.
और साथ ही हर खिलाड़ी का व्यक्तिगत गोल्ड medal और बोर्ड मेडल भी दांव पर था। गुकेश, Arjun, उन सभी के लिए।
Gukesh and Arjun were going towards 2800.
गुकेश और Arjun 2800 rating की तरफ बढ़ रहे थे, इसलिए उस समय हम कोई चूक नहीं कर सकते थे।
So we couldn't afford a slip up at that moment also. And Pragg, uh, I really wanted him to finish off with a win because he had been very solid, rock solid for the team, but here he was finding it a little difficult to get those wins.
और प्राग, मैं वास्तव में चाहता था कि वह जीत के साथ समाप्त करे, क्योंकि वह टीम के लिए बहुत सॉलिड रहा था, एकदम चट्टान की तरह मजबूत। लेकिन यहाँ उसे जीत हासिल करने में थोड़ी कठिनाई हो रही थी और आखिरी राउंड में अ, मुझे लगा कि दबाव के बावजूद उसके जीतने के लिए बहुत अच्छा मौका था।
And last round, I felt that with the pressure off, uh, there was a very good chance that he would win. So I wanted all these final pieces also to fall into place.
तो मैं चाहता था कि अंत में सभी चीज़ें अपनी जगह पर आ जाएं और हमने आखिरी राउंड जीता तो फिर हम उत्साहित हो गए।
And, um, once we won the last round, then we again felt sort of excited.
लेकिन साथ ही वह थोड़ा जल्दी था क्योंकि हम थके हुए थे, हमने ठीक से नींद नहीं ली थी, हम तनाव में थे और फिर एक के बाद एक घटनाएँ होती रहीं, होती रहीं, होती रहीं।
But, uh, uh, also it was too early because we, uh, were tired, we hadn't slept, uh, we were under, uh, the stress.
हमें उसका उस भावनात्मक स्थिति को समझने और एक साथ जश्न मनाने का ज़्यादा समय नहीं मिला।
And then one event after another, one event after another kept happening, kept happening, kept happening.
मुझे लगता है कि वह उत्साह धीरे धीरे आया, वह काफ़ी धीरे धीरे बढ़ा, लेकिन अब मैं कह सकता हूँ कि वास्तव में मैं खुश हूँ, बहुत गर्व महसूस कर रहा हूँ और इसे मैं कई कई सालों तक याद रखूँगा।
We, uh, we didn't quite have a lot of time to process the emotion, to celebrate together and have fun. Uh, I think, um, it was gradual, uh, that excited feeling, it was quite gradual. But abhi, uh, I can say that I'm really happy, really proud. And I'll remember this for many, many years, this, uh, 2024 Olympiad.
क्या बात। तो मैं ना वापस आपको एक जगह ले जाना चाहता हूँ, जैसे अब तो मैच हो गया, तो थोड़ा सा मैं जानना चाहता हूँ कि जब यूएसए से मैच पड़ा, उसके पहले चाइना से मैच पड़ा, तो जब इनसे मैच पड़ा तो टीम का एटमॉस्फेयर कैसा था और what was your plan when you went against, जब आप खेलने गए चाइना से, जब आप खेलने, प्लान क्या था और आउटकम कैसा रहा उसमें, मतलब जो प्लान था वैसे ही हो गया सब कुछ या कुछ चेंज हुआ, वो थोड़ा मैं जानना चाहता हूँ।
Uh, it all went pretty much according to the plan, I would say, uh, for most of the matches. Uh, against, uh, China, I felt that, uh, you know, Hari was actually quite good against, uh, he knows, he knows, uh, these Chinese opponents quite well.
सब कुछ योजना के अनुसार ही हुआ। मैं कहूँगा कि चीन के खिलाफ अधिकांश मैचों में हमने योजना के अनुसार ही खेला।
And, uh, as planned, he actually got an advantage at one point.
मुझे लगा कि हरी वास्तव में बहुत अच्छा खेल रहे थे और वह इन चीनी प्रतिद्वंदियों को अच्छी तरह से जानते हैं।
Uh, he could have, uh, won that match as well. But of course, you don't win all the matches where you get advantage.
जैसा कि योजना थी, उन्होंने एक बिंदु पर बढ़त भी हासिल की, वह वह मैच जीत सकते थे, लेकिन निश्चित रूप से आप हर match नहीं जीत सकते चाहे आपके पास बढ़त हो।
But, uh, it was clear that he was the stronger player in that match against his opponent. Uh, that was one of the things that went according to plan. I think, uh, China resting Ding during that match was also a little bit of, uh, something that, uh, I had accounted for as part of the plan.
लेकिन यह साफ था कि वह अपने प्रतिद्वंदी से मजबूत खिलाड़ी थे। वह उन चीज़ों में से एक था जो योजना के अनुसार हुई। मुझे लगता है कि चीन ने उस match के दौरान डिंग को आराम दिया।
I thought that was, uh, what they would likely do, uh, unless, you know, they were, uh, going to play for the optics, that it won't look good if we drop Ding.
यह कुछ ऐसा था जिसकी मैंने योजना में पहले से ही गिनती कर ली थी। मुझे लगा था कि वह वही था जो वे शायद करेंगे, जब तक वे ये सोच के नहीं खेलते कि अगर हम डिंग को छोड़ते हैं तो इसका प्रभाव अच्छा नहीं होगा, अन्यथा यह कप्तान के लिए एक तार्किक निर्णय था।
Otherwise, it was a logical decision for the captain to play. So in general, uh, I think pretty much all through the event, it went according to plan. Only, uh, in one match against Uzbekistan, we were a little bit surprised by the board order, uh, the change in the board order.
तो कुल मिलाकर पूरे event में चीज़ें योजना के अनुसार चलीं। केवल एक मैच में Uzbekistan के खिलाफ हमें बोर्ड के क्रम से क्रम में बदलाव से थोड़ी हैरानी हुई थी, लेकिन फिर भी हम इस पर ज़्यादा हम पर इसका ज़्यादा असर नहीं पड़ा।
But having said that, it didn't really, uh, affect us at all. I think, in fact, it actually, uh, it took some pressure off us on fourth board, uh, because we really had no pressure to deal with.
वास्तव में यह हमारे लिए थोड़ा राहत देने वाला था। चौथे बोर्ड पर विदित को किसी दबाव का सामना नहीं करना पड़ा।
So if you look at that, uh, we had, uh, two whites. It was a 3 versus 3 where we had two whites.
अगर आप देखें तो हमारे पास दो सफ़ेद बोर्ड थे। यह तीन बनाम तीन की स्थिति थी जहाँ हमारे पास दो वाइट्स थे।
And, uh, Arjun was so close to winning that match also. He was like literally one move away at one point.
Arjun भी उस मैच को जीतने के बेहद करीब थे, एक कदम की दूरी पर शायद।
Um, so we had the better of the draw in Uzbekistan as well.
इसलिए Uzbekistan के खिलाफ हमें ड्रॉ से बेहतर स्थिति मिली। कुल मिलाकर चीज़ें योजना के अनुसार चलीं और वास्तव में उम्मीद से बेहतर हुई, क्योंकि सामान्य रूप से आप उम्मीद करते हैं कि चीज़ें पूरी तरह से योजना के अनुसार नहीं चलेंगी, इसलिए आप आम तौर पर दूसरे तीसरे विकल्प भी तैयार रखते हैं, Plan B भी तैयार रखते हैं।
So it, it pretty much went according to the plan. Uh, it actually went even unexpectedly better than what we planned. Because normally you, uh, anticipate that things won't go perfectly. So you generally have, uh, second options, third options, plan B, plan C ready. This player might be out of form, so we might get this player.
जैसे यह खिलाड़ी form में नहीं होगा तो हम यह खिलाड़ी लेंगे, लेकिन इस बार चीज़ें उम्मीद से बेहतर रहीं।
This player might be out of form, so we get this player. Normally, uh, you plan according to um, circumstances where things don't go according to plan. But this time, uh, things just went better than what we had anticipated.
Okay, और यूएसए के खिलाफ, क्योंकि यूएसए के खिलाफ तो हमारी स्थिति ऐसी थी कि अगर ड्रॉ भी कर लिया तो प्रॉब्लम नहीं है, तो वो जो आउटकम आया, हम जीत गए यूएसए के खिलाफ, वहाँ पे कैसा रहा?
So you cannot plan ऐसा for because there are four games.
आप खुद को पूरी तरह से plan नहीं कर सकते क्योंकि चार खेल होते हैं, इसलिए हमें पता था कि वे उन बोर्डों पर दबाव बनाने की कोशिश करेंगे जहां पर हमारे पास काले मोहरे थे, यानी दो आ, काले बोर्ड, काले मोहरों से खेल रहे बोर्ड।
So, so, um, we knew that they would, uh, try and get, uh, try and exert pressure on the boards where we had black, two bo- two black boards. So accordingly, we also had to create pressure on the white boards to balance it out.
तो उसी के अनुसार हमें भी सफ़ेद board पर दबाव बनाना था ताकि संतुलन बना रहे, और ऐसा हुआ भी क्योंकि जिन दो खिलाड़ियों की उस समय सबसे अच्छी form थी उन्हें उन मैचों में सफ़ेद मोहरे मिले, Gukesh और Arjun.
And, uh, it just so turned out that, uh, the two players who were in the best form of their lives, Gukesh and Arjun, uh, they got white piece, pieces in those games.
लेकिन फिर भी हमने इसे किसी और खेल की तरह ही लिया।
But, uh, anyhow, I think we just approached it like any other game.
मुख्य रूप से आप जानते हैं ऐसे प्रतिद्वंदियों के खिलाफ पहला काम यह है कि आपको एक Game में उनसे तैयारियों के साथ मुकाबला करना होगा।
Mainly, you know, first thing in, uh, against such opponents is that you need to get a game to play. Uh, with their preparation, it should not become a very quick draw.
ऐसा नहीं होना चाहिए कि आ, मैच बहुत जल्दी draw, खेल बहुत जल्दी draw हो जाए।
In one and one and a half hours, if they draw, the black pieces will get an advantage.
अगर वे काले मोहरों से ड्रॉ करते हैं तो उन्हें बढ़त मिल जाती, इसलिए हमें बस खेल खेलना था।
So we had to just get a game to play. And I think USA being under some pressure that they had to beat us.
और मुझे लगता है कि यूएसए पर थोड़ा दबाव ज़्यादा था, उन्हें हमें हराना था।
For us, it was not as much pressure because even if we lost against them, uh, we can still win the last one and get gold.
हमारे लिए उतना दबाव नहीं था क्योंकि अगर हम हार भी जाते तो हम आखिरी मैच जीतकर गोल्ड जीत सकते थे, लेकिन यूएसए को हमें हराना ही था, इसलिए उन पर थोड़ा ज़्यादा दबाव था।
But for USA, they had to beat us. So they were under a little more pressure. And, uh, Fabiano's opening choice could potentially have been, uh, dictated by that, that he was not just trying to shut off the game and make a draw with black, but he also wanted to, I think, uh, try and be a little more ambitious.
और मुझे लगता है कि Fabiano का ओपनिंग का चयन भी इसी दबाव से प्रभावित था। वह सिर्फ खेल को आसानी से ड्रॉ करने की तरफ ले जा सकते थे, बल्कि लेकिन उन्होंने थोड़ा अधिक महत्वाकांक्षी होने की कोशिश की।
Gukesh got a nice game and, uh, he beautifully outplayed Fabi.
Gukesh ने बहुत अच्छा खेला और फैबी को बहुत शानदार तरीके से मात दी।
Arjun, on the other hand, also he got a he got a nice position from the opening itself.
Arjun ने भी दूसरी और अच्छी शुरुआत की।
Uh, I'm not quite sure why his opponent chose that particular opening which I think was black, but Arjun got a nice position.
मुझे नहीं पता कि उसके प्रतिद्वंदियों ने वह खास ओपनिंग क्यों चुनी, लेकिन अर्जुन की स्थिति अच्छी हो गई थी।
And, uh, in general, Dominguez is a player where, uh, against whom, uh, he has a pretty decent score.
सामान्य तौर पर डोमिंगेस के खिलाफ Arjun का स्कोर काफ़ी अच्छा रहा है।
Though Dominguez is a world-class player, very solid, but Arjun somehow has had a good score and, uh, he converted it very smoothly.
डोमिंगेज एक विश्व स्तरीय खिलाड़ी हैं, बहुत मजबूत हैं, लेकिन Arjun का उनसे बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और इस और उसने इसे बहुत सहजता से जीत में बदला।
So in that sense, people were just professionals. Uh, they were taking it, uh, just like how they would, uh, approach it if it was an individual game in an open tournament, uh, the same way.
इसलिए इस संदर्भ में खिलाड़ी बस पेशेवर थे, वे इसे वैसे ही ले रहे थे जैसे वे किसी व्यक्तिगत खेल में करते। एक संदेश जो हम सभी के लिए था कि वह हमें अपने साथियों पर विश्वास करना है, जो कि इस टीम में बहुत आसान था ऐसा करना।
And, uh, one, uh, message we had was to, you know, trust our teammates, which was very easy to do here. All the four boards were solid and very difficult to beat.
सभी चार बोर्ड बहुत मजबूत थे, उन्हें हराना बहुत मुश्किल था।
So it was not like, uh, what if that person loses, then I have to overcompensate.
इसलिए ऐसा नहीं था कि अगर वह खिलाड़ी हार गया तो मुझे ज़्यादा मेहनत करनी होगी, अगर वह खिलाड़ी फॉर्म में नहीं है, अच्छा नहीं खेल रहा तो अन्य खिलाड़ियों पर दबाव डालता है तो उन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
If someone is not in best form or not playing so well, then it creates pressure on the other boards as well, not just to overcompensate.
लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, इसलिए खिलाड़ियों पर भी कोई अतिरिक्त दबाव नहीं था।
But, uh, such a thing did not happen this time. So the players were also not under pressure.
और जब आप दबाव में नहीं होते हैं तो आपके पास अपना सर्वश्रेष्ठ करने का बेहतर मौका होता है।
And when you're not under pressure, you're, uh, you have a better chance of playing at your, uh, absolute best.
आ, लोग अब बात कर रहे हैं कि भारत का शतरंज में दबदबा होने जा रहा है, डोमिनेशन होते जा रहा है, बट आपको आ, और ये गोल्ड जीतना भी अपने आप में एक बड़ी बात है, पर आपको क्या लगता है कि अगर हमको कंटिन्यू अच्छा करना है तो आ, क्या जो चीज़ें हो रही हैं वो इनफ है या हमें आगे फ्यूचर के लिए बहुत सारी चीज़ें करना बाकी हैं तभी ये डोमिनेशन की बात हो सकती है?
Uh, no, I think we should definitely uh, keep improving.
मुझे लगता है कि हमें निश्चित रूप से सुधार करते रहना हो चाहिए।
It's very important because uh, अगर uh, we stop improving, we stop uh, doing better, uh, then we will stagnate because the world doesn't stand still.
यह एक बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर हम सुधारना बंद कर देते हैं, अगर हम बेहतर करना बंद कर देते हैं तो हम ठहराव की स्थिति में आ जाएंगे, क्योंकि दुनिया कभी स्थिर नहीं रहती।
Others will be very motivated now after this victory of India.
अन्य लोग बहुत प्रेरित होंगे। अब भारत की इस जीत के बाद वे वापस जाएंगे, हमसे सबक सीखेंगे और वे और भी मजबूत होकर वापस आएंगे।
They'll go back, they'll learn the lessons from us, and they'll come back stronger. So uh, that was actually one of the uh, key takeaways from uh, our interaction with the Prime Minister, Modi ji.
यह हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ बातचीत के मुख्य संदेशों में से एक था।
Uh, one thing he said which uh, stood out for me is uh, never be satisfied.
उन्होंने जो एक बात कही जिसने मुझे सबसे ज़्यादा प्रभावित किया वह थी, कभी संतुष्ट मत हो। और आपने पहले जो सवाल पूछा था, हाँ मैं खुश हूँ, मुझे गर्व है, लेकिन मैं एक जीत से संतुष्ट नहीं हूँ।
And uh, that was also one of the questions that you had asked earlier. Yes, I'm happy, I'm proud, uh, but I'm not satisfied with just one win yet.
मुझे लगता है कि हमें इसे साल दर साल करते रहना होगा।
I think we have to keep doing it uh, year after year.
हमें उन सही चीज़ों से सीखना होगा जो हमने की हैं।
Uh, we have to learn from uh, the right things that we did, just like how losses uh, teach you certain things.
जैसे हार आपको बहुत कुछ सिखाती है, वैसे सफलताएं भी आपको सिखाती हैं कि क्या सही हुआ।
Successes also teach you what went right.
हमें उन चीज़ों की पहचान करनी होगी और उन्हें जारी रखना होगा।
We have to identify those things, continue doing that.
और फिर कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो हमने उतनी अच्छी तरह से नहीं की होंगी, हमें उन चीज़ों की भी पहचान करनी होगी और उन प्रक्रियाओं को सुधारते रहना होगा।
And then there are some things which we wouldn't have done so well. We have to identify those things also and keep improving those processes while keeping our strength going.
आ, जब आप वापस लौटे तो कैसा रिएक्शन था मीडिया का? प्रधानमंत्री भी आपसे मिले, आ, पूरी टीम को भी बहुत सारे कैश अवार्ड्स मिले हैं। आ, ये जो पूरा सारी चीज़ें हो रही हैं, क्या आपको लगता है ये शतरंज के लिए एक बहुत खास मोमेंट बन गया है और ये भारतीय शतरंज के लिए मतलब कैसा लगा ओवरऑल आपको इस जो भी चीज़ें हुई?
Uh, it felt great, uh, the kind of love, affection, and uh, reception that we got right from the moment we won the gold.
यह बहुत शानदार अनुभव था। जिस तरह का प्यार, स्नेह और स्वागत हमें मिला, जैसे ही हमने स्वर्ण पदक जीता, हमें बुडापेस्ट में भारतीय दूतावास में सम्मानित किया गया और फिर जब हम भारत पहुँचे तो हमें सभी से गर्मजोशी से स्वागत मिला।
We were uh, felicitated at the Indian Embassy in Budapest. And then uh, right after we landed uh, in India, we got we got a very uh, warm reception from everywhere, from the airport, uh, from the uh, state association to the state government, uh, then uh, the Sports Authority of India, uh, the Sports Ministry, uh, the Prime Minister, uh, the Prime Minister's office, our own Chief Minister, uh, the Sports Minister, the Union uh, Sports Minister.
एयरपोर्ट से लेकर राज्य संघ, राज्य सरकार, फिर भारतीय खेल प्राधिकरण, खेल मंत्रालय, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री कार्यालय, हमारे मुख्यमंत्री, खेल मंत्री, केंद्रीय खेल मंत्री, हमें सभी से बहुत अच्छा स्वागत मिला और निश्चित रूप से मीडिया भी इसमें शामिल था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि वे लोग जो हमारे साथ खड़े थे, एक समय लोगों ने हमें बताया कि अस्सी हज़ार लोग देर रात तक देख रहे थे। मुझे लगता है यह स-, लगभग दसवें राउंड का समय था जब हम अमेरिका के खिलाफ जीत के करीब थे।
We got a warm reception from everyone, uh, of course, including the media as well, and most importantly, the people who uh, who stood by us.
ये सब बातें हमारे दिलों को बहुत गर्मजोशी से भर देती हैं। हम इस स्वागत से बहुत खुश हैं और मैं आप मैं सभी का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने इस यात्रा में हमारा साथ दिया।
At one point, uh, people told us that 80,000 people were watching late into the night.
मैं यह भी कहना चाहता हूं यह के-, केवल हमारा स्वर्ण नहीं है, अ, बल्कि यह हम सभी का गोल्ड है, यह भारत का गोल्ड है, हम सभी के लिए है।
I think this was around the 10th round uh, uh, when we were about to uh, win against USA. All these things, it fills us uh, with a very warm feeling in our heart. We are very uh, happy uh, to receive this. And um, I want to I want to say big thanks to everyone who supported us in this journey, and also want to tell them ki, uh, it's not just our gold, but it's our gold. It's all, it's a gold for our nation. It's India's gold. Uh, it's for all of us.
श्रीनाथ, अब मैं थोड़ा आ, सवाल बातें करूंगा इंडिविजुअल खिलाड़ियों के बारे में। आ, गुकेश को आपने बहुत क्लोजली वॉच किया इस बार एज अ टीम के कोच। आप मेरे ख्याल से पहली बार ओलंपियाड में आप एक टीम में दोनों एज अ कोच और वो खिलाड़ी थे। पहले बोर्ड पे वो खेले, उसने करवाना को हराया, उन्होंने वे ई को हराया। सेम टाइम आप डिंग लीरेन को भी उसी टूर्नामेंट में देखते रहे। ओलंपियाड के पहले ये बातें ज़रूर की जा रही थी कि डिंग जो है वो अभी भी बहुत स्ट्रांग है, वापसी करेंगे, और अभी भी वो बात स्टैंड करती है। लेकिन आप, आपको ये ओलंपियाड के परफॉर्मेंस के बाद जो कॉन्फिडेंस गेन हुआ होगा गुकेश का भी, कैंडिडेट भी वो जीते, फिर अभी भी अट्ठाईस सौ के करीब जा रहे हैं, अब क्या लग रहा है जो वर्ल्ड चैंपियनशिप होने जा रही है सिंगापुर में, आप क्या सोचते हैं गुकेश के बारे में भी आपको क्या लगता है और ओवरऑल भी आप क्या सोचते हैं वर्ल्ड चैंपियनशिप के रिजल्ट के बारे में?
Hey, Gukesh is very impressive.
Gukesh ने बेहद प्रभावित किया है, वह लगातार बेहतर होता जा रहा है।
Uh, he he's been growing in strength to strength.
मुझे याद है मैंने उसे बचपन से देखा है जब वह 10 से 12 साल का था।
I remember um, uh, I observed him from uh, his childhood.
वास्तव में Gukesh इस टीम में अकेला ऐसा खिलाड़ी है जिसके खिलाफ व्यक्तिगत तौर पर मेरा स्कोर अच्छा है, लेकिन मैंने देखा है कि वह हर मैच के बाद कितना मजबूत हुआ है और उसने अपने आप को खूबसूरती से माहौल में ढाला है।
I think from the time when he was around 12, 12. In fact, uh, Gukesh is the one I have the best score against in this team, uh, personally. But uh, I've seen how he uh, became stronger after each of his matches and kept adapting and finding himself beautifully.
वह बस ऐसा करता ही जा रहा है। उसकी उम्र सिर्फ अभी 18 साल है, इसलिए 2800 तो बस उसके कैरियर में एक प्रारंभिक कदम है।
So he's just continually doing that. He's just 18 years old.
जहाँ तक उसके मैच का सवाल है, Gukesh निश्चित तौर से इस समय सबसे पसंदीदा है।
So even 2800 is just, I think, a stepping stone in his career.
Gukesh डिंग के मुकाबले बेहतर खेल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है।
Uh, regarding his matches, again, uh, regarding his match against Ding, see, Gukesh is certainly the favorite uh, right now.
अगर आप इतिहास पर नज़र डालें तो यह 2013 में Carlsen और आनंद के match के समान है, जब Carlsen अपने शीर्ष पर थे और उन्होंने अपने शानदार कैरियर में ज़्यादा कोई गिरावट नहीं देखी है।
Gukesh is playing better than Ding, there's absolutely no doubt. And in terms of if we look at history, I think it's similar to the Carlsen Anand match from 2013, when Carlsen was, you know, rising uh, at the peak of his powers and Gukesh started to have a small decline in his uh, very illustrious career.
लेकिन खेल में हमेशा ऐसा नहीं होता है, मजबूत खिलाड़ी या मजबूत टीम जीतती है, ऐसा हमेशा नहीं होता है। केवल मजबूत होना ही महत्वपूर्ण नहीं है, आपको वास्तव में board पर मजबूत खिलाड़ी बनना होगा और इसके लिए आपको कई चीज़ें सही करनी होंगी शुरुआती तैयारी से।
But uh, also in sports, sporting moments, uh, the stronger player or the stronger team don't always win. Just being stronger is not important.
मुझे यकीन है कि Gukesh को यह भी पता है और उसके पास अपनी टीम है, वह बहुत पेशेवर है, लेकिन मैं यह ज़रूर कहूँगा कि वह किसी भी तरह खुद को कम आंकना या लापरवाह होना ना करे, क्योंकि सभी खेलों में ऐसा होता है।
Uh, you have to literally be the stronger player on the board. And for that, you have to do a lot of right things starting from the preparation. I'm sure Gukesh also knows this. He has his team. He's very professional.
उसके प्रतिद्वंदी भी बहुत सक्षम हैं, वह खतरनाक है और केवल मजबूत खिलाड़ी होना जीत की guarantee नहीं देता।
But uh, I would strongly warn against, uh, you know, underestimating or being complacent, because this is uh, in all sporting events, uh, the opponent is also pretty capable.
आपको अंतिम क्षण तक अपनी सही प्रक्रियाएं अपनानी होंगी। मैं सोचता हूं कि जिन लोगों को cricket का अनुसरण करना पसंद है, हम उसे उदाहरण के लिए के लिए ज़्यादा दूर नहीं देखना चाहिए।
He's dangerous. And just being the stronger player does not guarantee the victory. You have to um, do your correct processes till the very last moment.
भारत Australia विश्व कप, जहां भारत सब कुछ जीत रहा था, लेकिन Australia ने हमें Final में चौंका दिया।
I think this is important. Um, for those who follow cricket, I think we don't have to look uh, much farther than this India-Australia World Cup, where India was winning everything, but Australia surprised us in the final.
इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि आप ध्यान केंद्रित करें, अपनी पूरी तवज्जो अंतिम क्षण तक बनाए रखें और सब कुछ सही करें, तभी आप सफल हो पाएंगे।
So we, I think it's important to, you know, keep your focus, keep your um, attention till the very last moment and do everything right. Only then you can Successful event.
But But don't you think अगर हम क्रिकेट पे भी जाएं और इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच बारह मैच होते, चौदह मैच होते, तो आपको नहीं लगता इंडिया निकल आता बाहर? क्योंकि वहाँ तो एक ही गेम हो रहा है फाइनल में, पिच भी इम्पैक्ट कर रही है, वेदर इम्पैक्ट कर रहा है, क्योंकि अलग अलग प्लेयर हैं। बट अभी अगर हम वर्ल्ड चैंपियनशिप चेस में चौदह मैच होने हैं और पीक फॉर्म में देखें गुकेश को, डिंग को, तो किस तरीके से देखें?
Uh, no, I think I think Ding is still, uh, very capable of competing, uh, in a match also.
नहीं, मैं सोचता हूँ कि डिंग अभी भी एक मैच में महत्वपूर्ण प्रतिस्पर्धा करने की क्षमता रखता है।
I think he's, he's capable of competing.
मुझे लगता है कि वह प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम है।
He's been a world champion. He didn't get, become a world champion, uh, just by, uh, uh, itself.
वह एक विश्व चैंपियन है और वह सिर्फ इसलिए विश्व चैंपियन नहीं बना कि वह खुद ही था। वह एक बहुत मजबूत मुकाबला करेगा, इसलिए मानसिक तौर से Gukesh को कठिन मुकाबले खेलने के लिए तैयार रहना चाहिए।
And, uh, uh, he will turn up and put a very strong fight. So mentally, Gukesh has to be ready for a tough fight.
क्यों श्रीनाथ फॉर this, इस सवाल के जवाब के लिए। अब मैं एक बात करने वाला हूँ अर्जुन, दूसरा, दूसरा एक प्लेयर जिसने बहुत इम्पैक्ट डाला चेस ओलंपियाड में और उसके साथ आपने बहुत काम किया है पहले अर्जुन के साथ। अर्जुन के साथ आप बहुत काम कर चुके हैं, एज अ कोच भी काम कर चुके हैं पहले। अर्जुन के बारे में आपको क्या लगता है, उनकी सबसे अच्छी खूबी क्या है जिसकी वजह से वो तेज़ी से आगे बढ़ा और उनका फ्यूचर कैसे देखते हो आप?
Um, so Arjun also, I think he's, uh, he's been learning a lot, although he's very young. He's accumulating a lot of experience, and, uh, particularly last year, uh, उनका, uh, वो he lost a very crucial match against Praggnanandhaa World Cup.
Arjun बहुत कुछ सीख रहा है, हालांकि वह बहुत युवा है और वह बहुत अनुभव जमा कर रहा है। आ, पिछले साल प्र-, Praggnanandhaa के खिलाफ विश्व कप में उसने एक बहुत ही खास मैच आ, खो दिया था।
Um, and, uh, then he again had a very tough, uh, loss against Abdusattorov in Qatar Masters.
उसके बाद Qatar master में अब्दुल सत्तरोव के खिलाफ एक बहुत ही कठिन मुकाबला वो हार गया था।
If he had drawn that game, he would have won.
अगर उसने वो मैच ड्रॉ किया होता तो वह जीत जाता, लेकिन मुझे लगता है उसने उन सब चीज़ों से अच्छा सबक लिया है और एक अविश्वसनीय मजबूत शतरंज खिलाड़ी के तौर पर वह उभरा है।
But I feel that he has, uh, made good use of all those lessons, and also he's an incredibly strong chess player. Within chess, I think they all have their, uh, very powerful individual strengths.
शतरंज के भीतर मैं सोचता हूँ कि उनमें सभी के पास अपनी अपनी शक्तिशाली व्यक्तिगत ताकतें हैं।
Uh, I think in general, he's on the right path.
मुझे लगता है कि सामान्य रूप से अर्जुन सही रास्ते पर है।
Uh, he just, I think he needs to continue the things which he's doing, uh, correctly.
वह सिर्फ मुझे लगता है कि उसे वही चीज़ें जारी रखनी चाहिए जो वह सही तरीके से कर रहा है।
And, um,
कभी-कभी उसे अपनी ऊर्जा स्तरों और ऐसी चीज़ों के मामले में अपनी सीमाओं का पता नहीं होता है, लेकिन मुझे लगता है कि यह सभी चीज़ें उसके उम्र के लिए सामान्य हैं और वह निश्चित रूप से अनुभव के साथ बेहतर होगा और मुझे लगता है कि उसके लिए कुछ वर्षों की यात्रा होगी।
sometimes, um, he can have a tendency to not know where his limits are in terms of, you know, his energy levels and, uh, things like that. But I think, uh, all of these things are normal for his age, and, uh, he will, of course, uh, get better with, uh, experience.
आ, मुझे लगता है कि अट्ठाईस सौ बस एक कदम है और वह आगे बढ़ता रह सकता है, लेकिन दोनों गुकेश और अर्जुन के लिए वर्तमान स्थिति में गति बनाए रखना एक चुनौती होगी, क्योंकि आ, कई अन्य बहुत मजबूत ग्रैंड मास्टरों ने बहुत सारी रेटिंग खो दी है, लेकिन उनकी ताकत नहीं खोई है और उनमें से कुछ सत्ताईस सौ के भी नीचे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अभी भी सत्ताईस सौ की ताकत रखते हैं क्योंकि वे अंडररेटेड हैं।
And I think it's, it's gonna be a few years of, uh, one. Uh, for him also, I think 2800 is just going to be a stepping stone, and he can keep, uh, progressing steadily. But for bo-, both Gukesh and Arjun, it will, it will be a challenge, uh, to, you know, keep going further with the momentum at the current, uh, situation, because also going higher at the 2800 scale.
अट्ठाईस सौ पर लगातार आगे बढ़ना मुश्किल और चुनौतीपूर्ण होगा। अ, एक सवाल और अ, मैं ऐड करूंगा यहाँ पर, Praggnanandhaa, अ, विदित और हरिकृष्णा, तो इन, इन्होंने इनका कैसा रोल रहा इस विक्ट्री में?
Uh, so, um, I think, uh, although Gukesh and Arjun won a lot of games, uh, Pragg provided incredible stability on, uh, both boards.
आ, मुझे लगता है कि हालांकि Gukesh और अर्जुन ने बहुत सारे गेम जीते हैं, बहुत नाम जीता है, प्राग ने भी दोनों बोर्डों पर अद्भुत स्थिरता प्रदान की।
Uh, I feel that, uh, for him also, it's been a tough few months, uh, particularly after candidates.
मुझे लगता है कि उसके लिए पिछले कुछ महीने कठिन रहे हैं, विशेष रूप से candidate tournament के बाद परिणाम अच्छे रहे हैं, लेकिन वह गति पिछले साल के मुकाबले नहीं दिखा रहा है।
Uh, the results have, uh, results have been decent, but not, uh, at the kind of, uh, pace that he was showing last year. And he's also been playing a lot. Mental fatigue also plays a role.
वह भी बहुत खेल रहा है। मानसिक थकान भी एक भूमिका निभाती है।
Um, Anish also mentioned about, uh, mental injuries, which can happen to chess players, and, uh, uh, taking the time to recover.
Anish गिरी ने मानसिक चोटों के बारे में भी उल्लेख किया है जो शतरंज खिलाड़ियों को हो सकती हैं और उसके लिए समय निकालना आवश्यक है।
But, uh, I think Pragg knows what he needs to do in general.
लेकिन मुझे लगता है कि प्राग जानता है कि उसे सामान्य रूप से क्या करना है।
He's very mature, very level-headed, and, uh, it's just, it's just a phase for him right now.
वह बहुत परिपक्व है, बहुत संतुलित है और यह बस उसके लिए एक चरण है, लेकिन वह जानता है कि उसे क्या करना है और वह जानता है कि उसे वापस आने के लिए क्या करने की आवश्यकता है।
Uh, but he knows what to do, and he knows what he needs to do to get back. Um, and yeah, I think, uh, it's, it's just cyclical that he's a few points, uh, below the other two younger kids in the team.
आ, बस यह एक चक्र है कि वह टीम के दो अन्य खिलाड़ियों की तुलना में कुछ अंक नीचे है जो कि उसी के हम उम्र हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यह एक चक्रीय घटना है, समय के साथ एक दूसरे से आगे निकलेगा और ये जीवन भर चलता रहेगा।
But, uh, I think it's, it's a, it's a cyclical thing. Uh, over a period of time, one will be higher than the other, one will be higher than the other.
जहाँ तक विदित की बात है, विदित ने यह साबित किया है कि वह इतनी लंबे समय तक सीट्स पर बना रह सकता है।
And I think this will keep happening anyway as
वह इस उम्र में नए शिखर प्राप्त कर रहा है, हालांकि वह इतना बड़ा नहीं है, वह सिर्फ अभी उनतीस साल का है और यह आमतौर पर एक शतरंज खिलाड़ी के लिए काफ़ी युवा उम्र होती है।
Vidit has been, uh, incredibly impressive that, uh, he's managed to, uh, stay at the top for such a long time, and uh, he's achieving new peaks even at this age.
लेकिन सबसे पहले यह आसान नहीं था उसके लिए इन छोटे बच्चों के आने और उन, उन उसे पीछे छोड़ने से निपटना आसान नहीं था, जो लगभग दो साल पहले हुआ।
Although he's not that old, he's, uh, just 29 years old right now, and, uh, that's usually a very young age for a chess player.
लेकिन विदित ने फिर भी यह सुनिश्चित किया कि वह अपनी प्रेरणा न खोए, बल्कि एक खिलाड़ी के तौर पर आगे बढ़ते रहे।
But, uh, the way, uh, first of all, it's not easy. It was not easy for him to, um, deal with all these younger kids coming and overtaking him, uh, about 2 years ago.
एक खिलाड़ी के रूप में आगे बढ़ने का निर्णय लेना भी आसान नहीं था, क्योंकि विदित एक ऐसा व्यक्ति है जो अन्य चीज़ों में भी काफ़ी सफल हो सकता है।
But Vidit still managed to, you know, not lose his motivation, but keep going as a player.
लॉकडाउन के समय उसके पास वाकई एक विकल्प था कि वह शतरंज पर ध्यान केंद्रित करे या दूसरी सामग्रियों पर, लेकिन उसने चुना, उसने उस विकल्प को चुना जो शतरंज खिलाड़ी होने के नाते कम वित्तीय लाभकारी लगता था, लेकिन वह यह ताकत से ताकत की ओर बढ़ रहा है।
Uh, taking, taking that decision of keeping going as a player was also not an easy thing, because Vidit is someone who can be quite successful in other things as well. And, uh, at the time of lockdown, he actually had a choice, uh, to, you know, uh, focus more on content or focus more as a chess player, and he chose, uh, he chose what seemed to be the less, uh, financially lucrative path of being a chess player.
मुझे लगता है वह अद्भुत है। पिछले वर्ष वह grand grand Swiss में शानदार था। उसने candidate में उसे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिला और यह देखते हुए कि यह पहली बार था, उसके पास कुछ अद्भुत ताकतें हैं।
But, uh, he's been going from strength to strength. I think it was incredible, uh, his win in Grand Swiss last year.
वह बहुत बहुत ऊंचे स्तर पर खेल सकता है जो कि उसके वर्तमान रेटिंग से काफ़ी अधिक है, और फिर भी ऐसी एक स्थिति है जहां वह अपने ऊपर दबाव डालता है, कभी-कभी वह महत्वपूर्ण क्षणों पर उन पर असर डालता है।
And, uh, he also, I think, had a pretty decent experience in candidates, considering that it was his first time.
इसलिए एक चुनौती थी कि आप जानते हैं कि इस टीम के भीतर उसे सर्वोत्तम जोन पर रखने में मदद करें, और मुझे लगता है कि इस तथ्य से काफ़ी आसान हुआ कि शीर्ष तीन खिलाड़ियों ने वाकई वाकई काफ़ी कम दबाव डाला विदित के ऊपर।
Um, he, he has some incredible strengths, and, uh, if he's able to channel his optimal zone, I think he can, uh, he can play at a very, very high level, significantly higher than what his current rating is.
कई मामलों में हम कम से कम दो एक से आगे होते और विदित का खेल बाकी होता और विदित बेहतर स्थिति में होता, तो यहाँ तक एक ड्रॉ भी टीम के लिए जीत हो सकती थी।
And then there are also situations where he gets himself under a lot of pressure, and, uh, that sometimes affects him in some certain critical moments.
और मुझे लगता है कि इससे उसे सामान्य रूप से मदद मिली।
So The,
विदित के साथ मुझे उम्मीद है कि वह और भी बेहतर होता रहेगा।
uh, one of the challenges was to you know help him find that optimal zone within this team.
मुझे उम्मीद है कि अगले दो साल के विश्व championship चक्र में हम उसके लिए एक नया शिखर देखेंगे।
And I think that was made much easier by the fact that the top three actually took a lot of the pressure off.
और यदि आप विदित की उम्र के आसपास के लोगों को देखते हैं भारतीय शतरंज में, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, तो मैं उनकी श्रेणी में था, हम सभी रास्ते से हट गए हैं।
Uh, in a lot of cases, uh, we would be at least 2-1 up, but Vidit's game ended and Vidit would be better.
मुझे नहीं लगता है कि 2600 के ऊपर के कई खिलाड़ी हैं, लेकिन विदित 2700 के आसपास खुद को बनाए रखते हैं।
So even, even a draw would win the game for the team. And I think that also helped him, uh, in general.
मुझे लगता है कि वह हमारी उम्र के समूह में एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने इसे इतनी लंबी अवधि तक बनाए रखा है।
Uh, with Vidit also, I do expect him to you know, keep getting better.
यह बहुत कठिन, तीव्र प्रतिस्पर्धी वातावरण है, लेकिन विदित ने खुद को बहुत अच्छी तरह से ढाल लिया है।
And, uh, I hope we see, uh, a new peak for him in the next 2-year World Championship cycle.
Harikrishna की बात करेंगे तो वह टीम के एक स्तंभ हैं, एकमात्र खिलाड़ी हैं जो मुझसे बड़े हैं और वह एकमात्र खिलाड़ी हैं जिनसे मैं कभी-कभी सलाह लेता हूं।
And if you look at people around Vidit's age, uh, even in Indian chess, including myself, uh, I used to be in his category. We have all fa- fallen, uh, on the wayside.
कप्तान के रूप में मैं निर्णय लेता हूं और कभी-कभी मुझे यकीन नहीं होता कि यह निर्णय सही है, लेकिन अ, मेरे पास चेक करने के लिए कोई स्टॉक फिश नहीं है, क्या मैं सही कदम उठा रहा हूँ।
I don't think there are many players even above 2600, but Vidit maintains above 2700. Uh, I think he must be the only player, uh, around our age group in India who has managed to do it for such a long time.
लेकिन ऐसे में Harikrishna इस स्थितियों में बहुत मदद करते हैं, क्योंकि वह मुझे आश्वस्त कर सकते हैं कि मैं जो कर रहा हूँ वह ठीक है।
It's a very tough, intense competitive enta- environment, but Vidit has, uh, kept adapting himself quite well.
और ऐसे भी समय आता है जब मैं अपनी भावनाएं Harikrishna के सामने रख सकता हूं, जो कि मैं टीम के अन्य खिलाड़ियों के सामने नहीं रख सकता।
Uh, Hari Krishna is such a pillar in the team.
तो हरिकृष्णा इन सभी चीज़ों को समझते हैं।
Uh, he's the one player who's older than me and, uh, the one player that I can, uh, feel, um, the one player that sometimes I look up to advice.
Harikrishna Sachin Tendulkar की तरह हैं मेरे लिए, इस मायने में कि दोनों ने Bharat के लिए बेहद युवा उम्र में अपनी शुरुआत की।
As a captain, I make decisions and sometimes I'm not sure whether it's the right decision and I don't have a stockfish to check with if I'm making the right move.
Harikrishna ने 2000 में टीम में प्रवेश किया। वह सिर्फ 14 साल के थे, वह एक बाल प्रतिभा थे। जब हम में से कई ने पहली बार शतरंज के बारे में सुना भी नहीं था, हमने उन्हें अपना पहला पदक पाने के लिए चौ चौबीस साल इंतज़ार करते हुए देखा।
Uh, but, uh, having Harikrishna is such a help in these situations because, uh, he's the one who can reassure me that, uh, what you're doing is fine.
तो यह न केवल उनका पहला स्वर्ण पदक बल्कि उनका पहला olympiad पदक भी है।
And, uh, there are also times when I'm able to show my emotions to Hari Krishna, which I cannot do with the other players in the team.
24 साल बाद आया। मुझे लगता है कि सचिन के 2011 के विश्व कप की तुलना में थोड़ा सा समानांतर था।
And Hari Krishna does all these things while explaining.
हरि ने हमारे पिछले olympiad में अधिकांश समय पहले और दूसरे बोर्ड पर खेला।
I, uh, felt a bit of parallel between Hari Krishna and Tendulkar in the sense that they both made their, uh, debuts at an incredibly young age for India.
2016 और 2018 में वह 22 खेलों में अजेय रहे। वह समान रूप से बहुत निस्वार्थ हैं और विशेष रूप से 2016 में उन्होंने बहुत शानदार खेला था।
Hari came into the team in 2000 when he was just 14 years old. Uh, he was a child prodigy before, uh, you know, he even heard the word.
मुझे याद है कि दसवें राउंड में जब हम अमेरिका के खिलाफ जीत हासिल की थी, वह महत्वपूर्ण दसवें राउंड में 2016 में उन्होंने रूस के खिलाफ करजाकिन को एक बहुत ही सुंदर खेल में हराया था।
And, uh, he had to wait 24 years for his first medal. Not even like his first gold medal, but even his first Olympiad medal came after 24 years.
लेकिन इस बार हमने अमेरिका को दो एक और ढाई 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 आधे से हराया, लेकिन उस समय हम केवल दो दो की बराबरी कर सके थे।
And, uh, I think there was a little bit of parallel to uh, Sachin's 2011 World Cup.
हरि के मूल्य के बावजूद उन्होंने कई शानदार प्रदर्शन किए हैं।
Uh, Hari has played in the first and second board most of the times in our previous Olympiads.
हाल में ही उनका रेटिंग थोड़ा सत्ताईस सौ के नीचे गया है, लेकिन उनकी ताकत में कमी के, के कारण नहीं है, यह केवल एक चरण है।
In 2016 and 2018, he went through this 22 games undefeated.
और हाँ, इसी साल उन्हें शतरंज के बाहर कुछ चीज़ों का सामना करना पड़ा है, वह व्यस्त रहे हैं, लेकिन अगले वर्ष मुझे उम्मीद है वह पूरी ताकत के साथ लौटेंगे, अधिक समय शतरंज खेलेंगे और हरि को मैं सत्ताईस सौ पर वापस आने के लिए उतना ही उत्साहित रहूँगा जितना मैं विदित के जीतने के लिए उत्साहित रहूँगा।
He's also someone who plays more blacks in team events than whites. Uh, he's very selfless in general. And, uh, in 2016 especially, he played so spectacularly. I remember in, uh, the 10th round, which we won against USA here, the crucial 10th round in
क्यों श्रीनाथ, एक सवाल मेरा एक्चुअली में है एक ऐसे खिलाड़ी के बारे में जिससे भी आप जुड़े रहे हो, और वो सवाल है Nihal sarin के बारे में।
Mm-hmm.
Nihal के बारे में आप क्या सोचते हो? मतलब आज भी बहुत सारे लोग निहाल के बारे में बहुत सारी बातें पूछते हैं, तो आपको क्या लगता है निहाल के बारे
Oh, Nihal is an incredible super talent, and, um, in terms of, uh, he's not some, he's somehow had not had the jump to 2700 yet.
में? Nihal एक बहुत ही ज़्यादा प्रतिभाशाली खिलाड़ी है और वह बस किसी तरह 2700 पर नहीं पहुंचा है, पर मुझे लगता है कि बस एक समय की बात है। मुझे याद है कि नेपो के साथ भी कुछ इसी तरह की समस्या हुई थी और वह एक लंबे समय तक 2600 पर अटके हुए थे और फिर वह एक, एक ही बार में सीधे 2750 के आसपास पहुंच गए थे।
I think that's also something, uh, which is just a matter of time. Uh, I remember, uh, Nepo also had a similar run where he was at 2600 for a really long time. And then he jumped from around 2610 or 2620 directly to close towards 2750.
अगर आप प्रतिभा की बात करेंगे तो निहाल किसी से कम नहीं है, जैसे अब्दुल सत्तारोव, Arjun, Gukesh और Praggnanandhaa, अ, उसमें कुछ भी कमी नहीं है।
And, uh, in terms of, uh, talent, uh, Nihal is not very far behind someone like Abdusattorov or Arjun or, uh, Gukesh and Pragg.
इसलिए वह अभी बस शीर्ष पड़ाव पर नहीं पहुंचे हैं और मुझे लगता है कि, अ, किसी कमी की वजह से ऐसा हो रहा होगा और वह उस कमी को खोजने का प्रयास कर रहे होंगे।
But, uh, something, something seems to be, uh, missing in having him, uh, having him jump to that next level.
जैसा ये कुछ ऐसा है जैसे ऐसा होता है कि, अ, कुछ लोग किसी जगह पर जल्दी पहुंच जाते हैं, कुछ लोग लंबा रास्ता लेते हैं और ऐसा ही कुछ निहाल के साथ हो रहा है।
And, um,
पर बहुत, वह बहुत युवा है, उनके पास बहुत समय है और मैं बहुत आश्वस्त हूँ कि वह अपना रास्ता खोज लेंगे।
I'm sure he's trying very hard to find that niche. Sometimes it's a bit of a trial and error. Sometimes some people, uh, grow faster at certain, uh, stages, and sometimes some people take a little more longer in that particular phase. So I think that's, that's probably what's, uh, happening to Nihal as well. But he's very young, so he has time, and, um, uh, I'm sure he will make the jump over 2700 if he, you know, continues to persist with, uh, uh, the challenge.
Okay Srinath, तो, अ, मैं आपका बस 5 मिनट और लूँगा और ये सवाल सारे हो गए। अब हम एक रैपिड फायर करेंगे जल्दी जल्दी और आपको जल्दी जल्दी जो है वो जवाब देना है।
Sure.
तो, अ, शुरुआत करते हैं यहाँ पर।
Hi.
टीम का सबसे मस्ती करने वाला खिलाड़ी?
Harikrishna.
<laughs> भाई वाह। टीम का सबसे शांत खिलाड़ी?
Uh, शांत खिलाड़ी, uh, प्रग।
ओह वाह। सबसे आज्ञाकारी कौन है? कौन सबसे ज़्यादा बात मानता है?
Uh, मतलब like what's can you translate?
Who, who is, uh, following your advice, whatever you say, who follow fast?
Uh, probably Vidit.
Okay. And, uh, for you, who is more reliable? Means everyone is reliable, but who is more reliable?
ये तो थोड़ा डिफिकल्ट है because I think, uh, pretty much every I think pretty much everyone is, uh, reliable. So, but if I had to like, uh, choose one person, um, uh, then, uh, probably in terms of solidity, I would choose Pragg.
कौन है जो अपनी हेल्थ का सबसे ज़्यादा ध्यान रखता है?
मेरा हेल्थ.
नहीं नहीं, अप, अपने आप का मतलब हेल्थ, हेल्थ रिलेटेड हेल्थ से कौन को जो
अच्छा, uh, who, who, who takes care of their health the most? Um, I think here, uh, Gukesh is certainly the best, uh, amongst the younger, uh, kids. Uh, Vidit and Harikrishna also, they take good care of their health. But, you know, when you're uh, above 30, uh, Vidit is not yet above 30, but, uh, it's only a few days. But when you're around 30, uh, biology automatically makes sure that you have to take care of your health, because if you don't, uh, the consequences happen much faster. But amongst younger kids, I would choose Gukesh because at 18, even if you don't sleep or don't eat so well, uh, you'll still have energy, but, uh, Gukesh still takes good care of himself.
सबसे ज़्यादा प्रिपरेशन कौन करता है मैच के पहले?
Vidit.
ओके, सबसे कम तैयारी कौन करता है?
Um, is maybe, uh, Hari.
Okay, okay,
Tough, tough question though, because everyone prepares a lot, but, uh, comparatively, relatively, शायद Hari.
हाँ, ओके। अगले 5 ओलंपियाड में भारत कितने गोल्ड जीत सकता है?
I think, um, I'd go with 3.
श्रीनाथ क्या करते हैं जब टेंशन में होते हैं?
I, uh, recently I just try to distract myself. I go away from that situation, look at other games.
Okay. आ, श्रीनाथ का आइडियल कौन है इन चेस?
Um, till, uh, so I think, uh, Garry Kasparov, because, uh, when I was growing up, he was the GOAT. Abhi Magnus Carlsen, but Magnus Carlsen came later in my life. So if I had to pick one, uh, then Garry Kasparov.
और श्रीनाथ फिल्में देखते हैं तो कौन सी फिल्म पसंद है?
बहुत सारे हैं. But if I had to choose one Hindi movie, I would choose Swadesh.
हाँ, मेरी भी फेवरेट है भाई। <laughs> ओके, फेवरेट एक्टर श्रीनाथ का आपका?
Uh, so favorite actor, uh, Kamal Haasan.
सबसे फेवरेट किताब जो श्रीनाथ को बहुत पसंद है, आउट ऑफ चेस?
हाँ, इसमें there are, uh, quite a few books which I like, but, uh, शायद if I had to pick one, uh, Mindset, there's a book called Mindset.
अब आखिरी क्वेश्चन इसमें कि अगर श्रीनाथ को चेस ना करना हो तो श्रीनाथ क्या करेंगे?
ये तो थोड़ा मुश्किल है, but, um, I think it would be, uh, so I used to think it would be something res-, research related, something science research related, which, uh, improves the society in some way.
Okay, thank you so much Srinath, हमसे बात करने के लिए, इतना कीमती समय निकालने के लिए। और हम उम्मीद करते हैं कि आपके नेतृत्व में भारतीय टीम यूँ ही कमाल करती रहेगी और आप भारत की यूँ ही सेवा करते रहेंगे। Thank you so much Hindi ChessBase India के लिए समय निकालने के लिए और आपके फ्यूचर के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद।
धन्यवाद। आखिरी में हिंदी बोला, धन्यवाद। <laughs>